कि कम बैक मैं चैनल कैसे हैं आप सब लोग आयोब आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे तो फ्रेंट आज का यह जो ब्लॉग है यह बहुत डिफरेंट ब्लॉग है कि आज दुबारा हमारे घर में पहाड़ी डिश बन रही है जिसको कहते हैं आलू मूली का थिच मतलब कि जो आलू होते हैं और जो मूली होती है उसको कैसे थीचते हैं मतलब उसको कैसे बनाते हैं उसको क्या प्रोसेसर को आगे वीडियो बताती हूं बट यह जो मूली है यह बहुत स्पेशर मूली है इसको कहते हैं पहाड़ी मूली यह हमारे उत्राखंड में होती है यहा करते हैं यह आलू मुली का थिछ तो यह जो मुली है इनको हम पहले कट करेंगे कट करने से पहले चेलते हैं चेलते हैं तो इसको बहुत हलूक हम छिलते हैं इसको कलर होता है अालो कुंछ होता है । इस नहीं काट दी ई एक मूली काट复आ कि पहले वाइट वाली मुली है अब वह काट रही है, जो red मुली है और यह आलू हमने कट कर लिए आलू तो दली के यह है आलू गाउं की नहीं है मूली गाउं की है तो इसका जो प्रोसेस होता है उसमें सबसे पहले मूली को हमने छीला उसके बाद हम इसको इस पीस में इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसको भी हम सिल्बत्ते में ठीचेंगे जिस मूली को ऐसे ही थीचने से जलदी पकती है और तेस्ट भी अलग होता है हाँ अपनी एसी है थीचेवे का जो टेस्ट है वो अलग है इसका टेस्ट बहुत अलग होता है कई लोग मूली नहीं पसंद करते हैं बढ़ हम पहाड़ी तो करते हैं तो यह सारे जितने भी मूली और आलू हैं इनको हम ऐसे वन बाई वन करके ठीच लेंगे तो हमारे वे यह चीज बहुत जादा होती है तो इसको बनाने के तरीका उते हैं आग अलग तरीके से बनाते हैं क्योंकि अगर आप एक ही चीज को से नहीं हुए। तो यह हमने आलू मुली के थीच को ऐसे थीच दिया इसमें सिल्बटे में यही मुली यह ममी बना रही है इसको पचाइसे जो मुली और आलू यह ऐसे थीच के देखें आजिफ जरके पानू ज बंकता शीच पादी के देखें लून में अपन के साहँ प्रादी के देखोड़ेस आति हैं जिफ़न की जरकेच में अध़नीょ जली हैं तो यह सारा हमने आलू और मूली को थीच के रख दिया अब यह है लसन और हरी मिर्च जो कि हमेशा की तरह हम इसमें इसको पीसेंगे क्योंकि हमको इसी में स्वाद लगता है और खुश्बू भी आती है लसन से और हमारी हेल्थ के लिए भी लसन बहुत अच्छा होता है लाल मिर्च हम खाने में बहुत कम यूज़ करते हैं हरी मिर्च ही यूज़ करते हैं तो अब इसका मभी बनाएंगे पेस्ट इसमें जीरा कि यह दुटा नीचे इसलिए लगाया है क्योंकि दस्ट लगाने से क्या होता है जो सिल बटा होता है यह इदर उदर फिसलता नहीं है यह एक जिगा पर यह यह रहता है पर आप इसका हम बनाएंगे पेस्ट तो यह पिस्ट चुका है लसन हरी मिर्च और जीरा अब हम इसक को उठा लेंगे कि यह हमने रख दिया है ऑईल आलो मुली थिच के लिए हमेशा के तरह लोहे की कड़ाई पहड़ियों की यह दाल दिया हमने इसमें जीरा कि इस प्याज नहीं डलता इसमें इसमें स्प्रिमाटर डलता है और यह ममीने एड दिया है आपका नमक डाल है ममी आपने इसमें लुस्ट अनमक दनिया पॉडर अलुड हरमी जीरा लसन परेच टीश बीश बहूए यह जीरा हो जाएगा तो यह ओयल हो चुका है वम इसमें डाल रही है समाटर इसे ट्यांज निये डाल दे हम इसे चमाटरी डाल दे हैं तो यह डाल दिया चमाटर और यह वह डाल दिया जुवर जो लसन और मिल्च का पेस्टा वह तो यह हमने इसमें एड़ कर दिया है आपका यह हमने इसमें एड़ कर दिया लसन, जीरे और मिर्च का पेस्ट और तेमाटर प्याज हम इसमें नहीं डालते हैं तो यह थोड़ा सा पानी एड़ कर दिया यह मसाले जब पक जाएं फिर हम इसमें एड़ कर देंगे यह आलू मुली का थिच तो यह बन रहे हमारे मसाले बनता है यह आलू मुली का थिच तो अब इसमें हमने एड़ कर दिया जो आलू और मुली हमने थिच के रखी ती वह और उनको साथ में एच्छ से चला लेंगे इसमें हम और एड़ करेंगे यह आटा इसमें ममी डाल रही है पानी जैसी हम बेसन का पेस्ट बनाते हैं कुछ ऐसे ही यह ममी ज़रूरी होता है डाल भी सकते नहीं डाल सकते ऐसा कुछ है ममी को कहना है कि अगर हम इसमें पानी आट करेंगे तो यह पतला हो जाएगा तो इसको थोड़ा सा ठिक करने के लिए अच्छा ठीक है अच्छा यह आटा एड़ करने से यह थिच बन जाता है यह फरक है आलू मूली की सबजी और थिच में प्योंकि कई लोगों के वहाँ पे जरूरी नहीं कि वह लोग आटा इसमें एड़ करें हम लोगों के हम हाँ पे आटा एड़ करते हैं तो कई लोग वैसे भी बनाते हैं तो ममी का कहना है कि वैसे बनाने में वह आलू मूली का जो सबजी होता है वैसा टेस देता है और आटा एड़ कर देने से यह आलू मूली का खिच बन जाता है तो बस अब यह हो गया है अब मुझे पाड़ी चीज़े खाना बहुत अच्छा लगता है इसलिए मैं आप लोगों के साथ ही व्लॉग शेयर करती हूँ देनी यह नमें जाओ आप लिए जान य मा ठीज के लगती है वैसे तो खाना मोशली हजसे के अलगा आप यहां अब इसमें इसमें पानिया आड़ करेंगे अब तो मिलनी इसमे पानिया इसमें आड़ करेंगें, मतलब आपके किपने मैंबर से उस हिसाब साफ इसमें पानिया कर सकतें अच्छा हाँ इसमें एक्स्ट्रा पानी डिसले करा है क्योंकि अभी मम्मी के लिखिए सूखेगा पानी मतलब जब पकता है खाना तो उसमें पानी की क्वेंटिटी चाहिए होती है तो बस उसी के लिए उन्होंने ज्यादा पानी अड़ करा है तो यह मम्मी नही 상황 कर लोगा देखो तक बरबंता जल्दी पक जाएं तो मैं आपको दिखाती हूं यह कितना पक Patrol देखो जा exhibited के जो कलर हम के यह ऐा पहाडी खाने का जो कंकी यहां के जो मोसली खाने का रहोता हूं और अम्यान मां का नुत य으री जो होता है ऑघ्लो मेदु just तो इसलिए हमारा जो खाना होता है पाड़ियों का बहुत सिंपल होता है तो यह देखी यह बन रहे हमारा आलो मुली का थिच संडे स्पेशल आलो मुली का से टासी यह का देखी तो मुली का सह्तोय होता है तो यह बन गया अपना आलू मुली का थिच और भात तो यह जितना ही अच्छा लग रहा है देखने में तो मैं आपको बदाती हूं यह हम यह जो पाड़ी खाना यह मोस्ली जो चामल और यह आलू मुली का थीचे यह मैं हाथ से हूंगी क्योंकि मुझे हाथ से खाना अच्छा लगता है चामल तो चलिए लगता है sentence झाल